हेलो एवरीवन, मैं बिलाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आप सभी अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो डियर स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं class 12th के राजनीति विज्ञान का new topic, जिसका नाम है लोकतांत्रिक पुनरुत्थान। जी हाँ, लोकतांत्रिक पुनरुत्थान। तो दोस्तों फोकस के साथ वीडियो को देखें और आपको कुछ रटना नहीं पड़ेगा, सिर्फ समझना है और आप कभी भी फिर इस टॉपिक को नहीं भूल पाएंगे, ये मेरा वादा है आपसे। तो वीडियो में बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा टॉपिक है लोकतांत्रिक अभ्युत्थान। जी हाँ, क्या होता है लोकतांत्रिक अभ्युत्थान? जब किसी देश की लोकतांत्रिक राजनीति में, जब किसी देश की लोकतांत्रिक राजनीति में तेजी से लोगों की भागीदारी बढ़ती है तो उसे क्या कहते हैं हम? लोकतांत्रिक अभ्युत्थान या पुनरुत्थान के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि लोकतंत्र का मतलब क्या है दोस्तों? जनता का शासन। जी हाँ, और इस जनता के शासन में जब लोग प्रत्यक्ष रूप से भाग लेंगे या अप्रत्यक्ष रूप से अपनी भागीदारी को सुनिश्चित करेंगे, इसे ही कहा जाता है लोकतांत्रिक पुनरुत्थान या अभ्युत्थान के नाम से। भारतीय लोकतांत्रिक इतिहास में भारत में लोकतंत्र के तीन अभ्युत्थानों की बात की जाती है। जी हाँ, तीन अभ्युत्थानों की बात की जाती है। और दोस्तों ये टॉपिक परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। कौन कौन से तीन अभ्युत्थान है? तो चलिए पहले अभ्युत्थान की हम बात करें तो फर्स्ट जो अभ्युत्थान होता है वो 1950 के दशक यानी स्वतंत्रता प्राप्ति से लेकर 1970 के दशक तक के जो परिवर्तन है राजनीति में, उससे प्रथम लोकतांत्रिक अभ्युत्थान के नाम से जानते हैं। दूसरे की अगर बात करें तो 1980 का दशक रहा वो जो था उसे सेकंड लोकतांत्रिक अभ्युत्थान के नाम से जाना जाता है। थर्ड की अगर हम बात करें तो थर्ड दोस्तों 1990 से के दशक से लेकर आज तक यानी वर्तमान में जो लोकतांत्रिक की रचना हुई है, जो लोकतंत्र का विकास हुआ है, उसे थर्ड यानी थर्ड फेज ऑफ लोकतांत्रिक अभ्युत्थान के नाम से जाना जाता है। तो चलिए प्रथम लोकतांत्रिक अभ्युत्थान क्या था उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। फर्स्ट यानी स्वतंत्रता प्राप्ति के से लेकर यानी 1950 से 1970 का दशक। इस दशक में ऐसा क्या हुआ? इस दशक की अगर हम बात करें तो सबसे पहले देखें दोस्तों, भारत को अभी भी आज़ादी मिली थी यानी उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद होता है और भारत के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती थी वो एक ऐसे लोकतंत्र के विकास करने की थी जिसमें सभी की समान रूप से भागीदारी हो सके। और सभी की समान रूप से भागीदारी कहाँ होती है? जी हाँ, वो होती है लोकतंत्र में। और एक ऐसा लोकतंत्र जिसमें जनता प्रत्यक्ष रूप से अपने प्रतिनिधियों को चुने, क्योंकि लोकतंत्र तभी सफल कहा जाता है जब जनता उसमें भाग ले। और यही हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती थी, क्योंकि भारत के आज़ादी के साथ साथ विश्व के तमाम देश या हम कहें पश्चिमी मीडिया भारतीय लोकतंत्र को लेकर बहुत ज़्यादा मजाक उड़ा रही थी और अपने अखबारों में वहाँ के मीडिया चैनलों द्वारा या आप कह सकते हैं कि वहाँ पर जो मैगज़ीन थे उन्होंने भारत को एक शिशु लोकतंत्र कहकर मजाक उड़ाया और कहा कि भारत इतने यानी अभी शिशु अवस्था में चुनाव का प्रयोग सही प्रकार से करने में सक्षम नहीं है। यानी हमने जो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के बात करी थी, यानी सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या होता है? एक ऐसा अधिकार जिसमें भारत का प्रत्येक नागरिक, जिसमें जिसकी उम्र 18 वर्ष से उससे अधिक है, उसे मत देने का अधिकार होता है। तो ऐसी स्थिति के प्रयोग को हमने सफल बनाया और दुनिया के तमाम देश ने भारतीय लोकतंत्र की जो नींव थी उसको देखकर वो दंग रह गए। तो ये दोस्तों पहले लोक जो लोकतांत्रिक अभ्युत्थान था उसमें ना सिर्फ हमने लोकतंत्र को अच्छी प्रकार से संभाला, बल्कि दुनिया को ये भी दिखा दिया कि भारत ना सिर्फ लोकतंत्र को सुचारू रूप से चला सकता है, बल्कि उसे लंबे समय तक सही प्रकार से रख भी सकता है। तो प्रथम लोकतांत्रिक अभ्युत्थान में क्या हुआ? इसमें सबसे पहले अगर हम बात करें वयस्क के मताधिकार का प्रयोग किया गया और, और इसी वयस्क के मताधिकार के दम पर राज्य और केंद्र सरकार के ना सिर्फ लोकसभा चुनाव की बात करें, विधानसभा चुनाव को हमने भली भांति इसको संवारा और आगे तक लेकर गए। इसे ही प्रथम लोकतांत्रिक अभ्युत्थान के नाम से जाना जाता है। चलिए गॉट इट. सेकंड लोकतांत्रिक अभ्युत्थान क्या रहा? सेकंड लोकतांत्रिक अभ्युत्थान या जिसे हम द्वितीय लोकतांत्रिक अभ्युत्थान के नाम से जानते हैं, यह फेज कब तक था दोस्तों? 1980 का दशक। और इस दशक में देखें, इस दशक में भारतीय राजनीति के निचले वर्गों या आप कह सकते हैं जिसे अनुसूचित जाति है ना, अनुसूचित जाति यानी एसटी, एससी, ओबीसी, इनका लोकतंत्र चुनाव में भागीदारी को सुनिश्चित करना और इसी सुनिश्चितता को बढ़ाने के लिए योगेंद्र यादव जी ने इस युग को या इस फेज को सेकेंड लोकतांत्रिक पुनरुत्थान की संज्ञा दी। इसमें क्या रहा? इसमें हमने जनता की भागीदारी को सुनिश्चित किया और निम्न वर्गों के लिए अधिक उदार और सुलभ नियम बनाए। लोकतांत्रिक राजनीति में सशक्तिकरण को सुनिश्चित किया और करने के अवसर भी प्रदान किए। तो सेकेंड लोकतांत्रिक उत्थान में जो परिवर्तन आया था वो सबसे पहला परिवर्तन क्या था? ओबीसी, एससी, एसटी में को राजनीति की मुख्य धारा में शामिल करने का प्रयास करना, यानी लोकतंत्र को गरीब तबकों या निम्न वर्ग तक सुनिश्चित करना ही लोकतंत्र के दूसरे पुनरुत्थान के नाम से जाना जाता है। दोस्तों वीडियो को पूरे समझे, आपको एक बार कॉन्सेप्ट पता चल जाएगा तो आप वीडियो रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी और एक क्वेश्चन हंड्रेड वन परसेंट आपके परीक्षा में आएगा, ये मैं वादा करता हूँ, क्योंकि ये नया टॉपिक है दोस्तों, नया और नया टॉपिक को हर बार प्रश्न पूछा जाएगा। चलिए थर्ड और आखिरी लोकतांत्रिक पुनरुत्थान की बात करें, जिसे तृतीय लोकतांत्रिक पुनरुत्थान कहते हैं, यानी तृतीय लोकतांत्रिक पुनरुत्थान, ठीक है।
इसमें क्या क्या परिवर्तन आया? इसमें सबसे पहले देखें हम कि 1990 का जो दशक था, उस 1990 दशक में सबसे पहला परिवर्तन क्या है कि 1991 में भारतीय राजनीति का जो सबसे बड़ा परिवर्तन, या आप कह सकते हैं कि भारत ने एलपीजी की शुरुआत करी, जिसे हम क्या कहते हैं, लिक्विटाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ठीक है, यानी उदारीकरण, वैश्वीकरण, ठीक है, जिसकी नीति के माध्यम से भारत ने अपनी अर्थव्यवस्था को विश्व के तमाम देशों के लिए खोल दिया और एक प्रतिस्पर्धी बाजार समाज का निर्माण किया। और इसी 1990 के दशक में हमने ऐसे बहुत से अपनी राजनीति में परिवर्तन किए, जैसे आप कह सकते हैं कि मंडल मुद्दा बहुत बड़ा था और इसी दौरान उन्नीस सौ बानवे का बाबरी विवाद भी बहुत गहरा मुद्दा था, ठीक है। तो ये कुछ मुद्दे थे भारतीय राजनीति के, जिसकी शुरुआत हमने 1990 और उन्नीस सौ इक्यानवे के दशक के आसपास हमने देखा। और ये भारत के चुनावी बाजार में तीन बदलाव को रेखांकित करता है। पहला, राज्य से बाजार तक, दूसरा, सरकार से शासन तक, और तीसरा, राज्य नियंत्रक के रूप में, राज्य फैसिलिटेबल के रूप में। तो इस तरह से लोकतांत्रिक, तीसरे लोकतांत्रिक पुनरुत्थान में हमने देखा कि उदारीकरण, वैश्वीकरण और निजीकरण की नीति को हमने अपनाया और अपनी अर्थव्यवस्था को विश्व के तमाम देशों के लिए खोल दिया और भारत एक विश्व के उभरते हुए लोकतंत्र के रूप में अपने आप को मजबूती से खड़ा पाया। तो दोस्तों ये तीन लोकतांत्रिक अभ्युत्थान हैं और यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप दोस्तों मैं आपको सभी डाउट क्लियर कर पाया हूँ। फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और हाँ, कमेंट में ज़रूर बताइए कि नेक्स्ट टॉपिक किस टॉपिक पर चाहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।